प्रधार मंत्री नरीन मोदी के तीसरी कारकाल की ये तीसरी मंद की बात सुनिया साथ बात करने के लिए स्पेस टेक्ट स्टार्ट अप गैलेक्स आई की टीम जुड रही है इस स्टार्ट अप को आई टी मद्रास के अलुमिनाय ने शुरू किया था ये सारे नौजवान हाज हमारे साथ फॉन लाइन पर मौजूद है सुयस, देनिल, रक्षीत, किशन और प्रनीत आईए इन युवाओं के अनुभवाओं को जानते हैं हलो हलो नमस्ते जी नमस्कार सर अच्छा साथियों मुझे ये देख कर खुशी होती है कि आयाय की मद्रास के दोरान हुई आपकी दोस्ती आज भी मजबूती से कायम है यही वज़े है कि आपने मिलकर गैलक्स आई शुरू करने का फैसला किया और मैं आज जरा उसके विश्व में भी जानना चाहता हूँ इस बारे में बताईए इसके साथ ही ये भी बताए कि आपकी टेक्नोलोजी से देश को कितना लाब होने वाला है मेरा नम सुयाशे हम लोग साथ में जैसा आपने बोला सब लोग साथ में आई आई टी मुद्वास में मिलें वहीं पर हम लोग सब पढ़ाई कर रहे थे अलग-अलग येर्ज में थे अपने एंजिनिरिंगे और उसी वक्त हम लोगों ने सोचा कि एक Hyperloop नाम का एक प्रोजेक्ट है जो हम लोग चाहते थे साथ में करेंगे उसी दोरान हमने एक टीम की शुरुवात की उसका नाम था अविशकार Hyperloop जिसको लेकर हम लोग अमेरिका भी गए उस साल हम एशिया की कलौथी टीम थी जो वहां गई और हमारे देश का जो जन्रा है उसको हमने फैराया और हम तॉप 20 टीम्स में से थे जो आउट उफ आराउंड 1500 टीम्स आराउंड दे वर्ल चलिए आगे सुनने जे पहले इसके लिए तो बताई देदू है बहुत बहुत दन्यवाद आपका उसी उपलबधी के दौरान हम लोगों की दोस्ती काफी गहरी हुई और इस तरीके के कथिन प्रोजेक्स और तफ प्रोजेक्स को करने का कॉन्फिडेंस भी आया और उसी दौरान स्पेसेक्स को देखके और स्पेस में जो आपने जो ओपन अप किया एक प्राइविटाइजेशन को जो 2020 में एक लाइनमाप दिसेशन भी आया उसको लेकर हम लोग काफी एक्साइट थे और मैं रक्षित को इन्वाइट करना चाहूँगा बोलने के लिए कि हम क्या बना रहे हैं और इसका फाइदा क्या है जी तो मेरा नाम रक्षित है और इस टेक्नोलजी से हमको कैसे लाब होगा मैं इसका उत्तर दूँगा रक्षित आप उत्तराखन में कहां से हैं सर सर अलमोणा से हूँ तो बाल मिठाई वाले हैं आप जी सर बाल मिठाई हैं हमारे फेवरेट है वो हमारा जो लक्षिस हैन है न वो मेरे लिए रेगूलर्ली बाल मिठाई कहलाता रहता है हुझे है लक्षित बताई है तो हमारे जो ये टेक्नोलजी है ये अंतरिक्ष से पादलों के आरपार देख सकती है और ये रात्री में भी देख सकती है तो हम इससे देश के किसी भी कोने के उपर रोज एक साफ तस्वीर खेच सकते हैं और ये जो डेटा हमें आएगा इसका उपयोग हम दो शेत्रों में प्रिकास करने के लिए करेंगे पहला है भारत को अत्यंत सुरक्षित बनाना हमारी जो बॉर्डर से हैं और हमारी जो ओशन से सीज हैं उसके उपर रोज हम मॉनेटर करेंगे और एनेमी की आक्टिविटी उसको मॉनेटर करेंगे और हमारी आम्ड फोर्स को इंटेलिजेंस प्रवाइट करेंगे और दूसरा है भारत के किसानों को सशक्त बनाना तो हमने अल्रेडी एक प्रोड़क्ट बनाया है भारत के जहींगा किसानों के लिए जो अंतरिक्ष से उनके पाने की क्वालिटी मेजर कर सकता है वन टेंथ अफ दी करेंट कॉस्ट में और हम चाहते हैं आगे जाते वे हम दुनिया के लिए बेस्ट क्वालिटी मेजर जेंडरेट करें और जो ग्लोबल एशुज है ग्लोबल वार्मिंग जैसे इससे लड़ने के लिए हम दुनिया को बेस्ट क्वालिटी साइटलाइट डेटा प्रवाइट करें इसका मतलब हुआ कि आपकी टोली जय जवान भी करेगी जय किसान भी करेगी जी सर पाएंगे और हम एट बार में एप्रॉक्सिमेटली मोर देन 300 स्कूर किलोमीटर एरिया वो इमेज कर पाएंगे चलिए मैं समयता हूं कि ये बात जब देशवासी सुनेंगे तो उनको बना घरो होगा लेकिन मैं एक और सवाल पूछना चाहूंगा जी सर स्पेस अब आपकी टीम इसमें क्या बदलाव देख रहे हैं? इसरो के ये अविलेबल और काफी अच्छे तरीके से हुए हैं जैसे कि हम इसरो में जाके टेस्टिंग कर सकते हैं हमारे हाड़ वेर का ये काफी आसान तरीके से अभी हो सकता है तीन साव पहले वो प्रोसेस इस उतने नही थे और ये काफी तलफुल रहा है हमारे लिए औ काफी और स्टार्टप के लिए बदी और अफ़ि question AI policies की वज़े से और ये emailed लीट की वज़े से और साटटप को आने के लिए काफी incentive है और ऐसे स्टारॉपस आके काफी you can और काफी अच्छे से डेवलोप्मेंट कर सकते हैं ऐसी फील्ड में जिसमें यूजवली डेवलोप्मेंट करना बहुत कॉस्टली और टायम कंजूमिंग रहता है बट करन्ट पॉलिसी और इन स्पेस के आने के बार काफी चीज़े आसान हुई है साथक्स के लिए मेरे मित्र टेनिल चावड़ा पर इस पे कुछ और बोजन सहेंगे बताइए सब हमने एक और टीज अब्सर्व किया है हमने देखा है कि जो इंजिनेरिंग के चात्र है उनकी सोच में बगलाव देखा है वो पहले बाहर जाके हायर स्टेडिस परसू करना चाते थे और वहां काम करना चाते थे और स्पेस डोमेन में बट अब क्योंकि इंडिया में स्पेस एको सिस्टम बहुत अच्छी तरीके से आ रहा है तो इसकारण वो लोग इंडिया वापस आके इस एको सिशम के पार्ट बनना चाते हैं तो ये काफी अच्छा फीडबेक हमें मिला है और हमारे खुद की कंपनी में कुछ लोग वापस आके काम कर रहे हैं इसी वज़े से मुझे लगता है कि आपने दोनों जो पहलू बताए हैं किसन ने और डेनि दोनों ने मैं जरूर मानता हूँ कि बहुत से लोगों का इस तरफ ध्यान नहीं गया होगा कि एक छेत्र में जब रिफार्म होता है तो रिफार्म का कितने मल्टिपल इफेक्स होता है कितने लोगों का लाव होता है और जो आपके वर्णन से और क्योंकि आप उस फिल्ड में है तो आपको ध्यान में जुरूर आता है और आपने अब्जर्वी किया है कि देश के नवजवान अब इस फिल्ड में यहीं पर अपना भविश हजमाना चाहते हैं अपने टालेंट का उप्योग करना चाहते हैं बहुत अच्छा अब्जर्वेशन है आपका एक और सवाल में पूछा जाहूंगा आप उन युवाओं को क्या संदेश दिना चाहेंगे जो स्टार्ट अप्स और स्पेस सेक्टर में सफलता हासिल करना चाहते हैं मैं प्रानित बात कर रहा हूँ और मैं सवाल के दोब दूब दूगा प्रानित बताईए सिर्थ मैं अपने एक खुछ सालों के एक्सपीरियंस से दो चीबे बोलना चाहूंगा सबसे पहली इज अगर अपने को स्टार्ट अप करना हो तो यही मोका है कि बुरी दुनिया में इंडिया आज वो देश है जो वर्ल का सबसे फास्टर्ट पिरोन एकॉनमी है और इसका मतलब यह हुआ कि अपने पास ऑपरचुनेटी बहुत ज़्याद है जैसे मैं 24 साल की उगर में यह सोच के प्राउड फील करता हूँ कि अगले साल हमारी एक साइकलाइट लांच होगी जिसके बेसिस पे अपनी गावर्नमेंट कुछ मेजर डेसिशन लेगी और इसमें हमारा छोट आसा एक कॉंट्रिबूशन है ऐसी कुछ नाशनल इंपाक की प्राउडेक्स पे काम करने को मिले यह ऐसी इंडस्ट्री और यह ऐसा ताइम है गिवन कि यह स्पेस इंडस्ट्री आज अभी तो स्टार्ट हो रही है तो मैं अपने युवा दोस्तों को यही बोलना चाहूँगा कि यह उपर्चनिटी ना सिर्फ इंपाक की बद अलसो उनके खुद के फिनेंशल ग्रोग की और एक ग्लोबल प्रॉबलम सौल करने की है तो हम आपस में यही बात करते हैं कि बच्पन में हम यह बोलते थे कि बड़े ओके एक्टर बनेंगे स्पोर्ट्समेन बनेंगे यह ऐसे कुछ चीज़े होती थी पर आज अगे हम यह सुने कि कोई बड़ा होके यह बोलता है कि मुझे बड़ा होके अंत्रिप्रेनर बनना है स्पेस इंडस्ट्री में काम करना है यह हमारे लिए बहुत प्राउड मोमेंट है कि हम इस पूड़े ट्रांक्सरमेशन में इस छोटा सा पास ले करते है साथियों एक प्रकार से प्रनीत, किशान, डेनिल, रक्षीत, सुयस जितनी मजबूत आपकी दोस्ती है उतना ही मजबूत आपका स्टार्ट अप भी है तभी तो आप लोग इतना शांदार काम कर रहे है तो आप सुन रहते हैं प्रदान मंत्री नरेंद मोदी की मन की बात और चले आके बढ़ते हैं मद्धबरदेश के कई जिलों में बारिश को लेकर बात करेंगे बोपाल में बात करेंगे तो बोपाल में भी दो दिन से रोक रोक कर बारिश हो रही है जिसके चलते बड़ा ताला प्राइब है